हेलो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे की न्यूटन फॉर्वर्ड इंटर्पॉलेशन फॉर्मॉला हम कैसे निकालते हैं तो यहां पर एक एक एक्वेश्चन एक्स और वाई की वैल्यू दी है जिसमें हमें एफ आफ वन पॉइंट सिक्स फाइंड करना है यह हमारा क्वेश्चन है और इसके तुरू अब हम इसे सॉल्व करके न्यूटन फॉर्वर्ड इंटर्पॉलेशन मेथट की तुरू आंसर लाएंगे तो चलिए पहले हम एक्स की जो वैल्यूस है लिख ली वाई की वैल्यूस टेबल में लिख ली अब यह डेल ओफ एक्स डेल ओफ एक्स हम कैसे फाइंड करते हैं 4.82 माइनस 3.49 हमारा आंसर आया 1.33 ऐसे ही 5.96 माइनस 4.82 1.14 6.5 माइनस 5.96 0.5 ऐसे ही हम डेल ओफ 2 एक्स की ली हम निकालेंगे 1.14 माइनस 1.33 आया हमारा माइनस ओफ 0.19 अब दूसरा 0.54 माइनस 1.14 तो आया हमारा आंसर इसमें है टेबल में माइनस ओफ 0.60 आब डेल ओफ 3 के ली निकालेंगे 0.60 माइनस 0.19 मारा आया है इसमें वैल्यू माइनस ओफ 0.41 अब हमें इस एक्वेशन में तीम टर्म दिख रही है एक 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 का मतलब होता है कि फर्स्ट टर्म इंद एक्स एक्स की जो हमारे पास वैल्यू वैल्यू है इसमें फर्स टर्म क्या है एए और इसी डी हम्हें के आहोगा इसलिए वह मैं आगे बताऊंगा पहले अब दूसरा एज एज का मतलब होता है common difference common difference हमारा x के table में हम देखते हैं ज्योंकि x से एक element से दूसरे element के बीच में कितना distance है कितने उसकी vary कर रहा है इसमें distance तो 121.4 बीच में 0.4 का difference है यह हम दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं हम x1-x0 या x2-x1 करके एक difference निकाल देंगे यानि 1.4-1.4 1.8-1.4 हमारा 0.4 यानि हमें h की value मिल रही है दूसरा इसमें formula रहता है इसमें u equals to x-a upon h u अब हमें निकालना है u के लिए हमें सारी चीज गिवन है और हमने निकाल लिए table से x है x मतलब होता है कि जो हमें जिस चीज की value equation यानि question में find करने के लिए दी गई है अब हमें find करने के लिए दी गई है f of 1.6 तो यह हमारा h हूँ एक्स हुआ एक्स हमने लिख लिया x-a a means first term और h h common difference जो हमें विली 1.5 अब हमारा formula इसा कुछ लिखा है f of a plus u delta fa plus u u minus 1 upon 2 factorial delta square fa plus u u minus 1 u minus 2 3 factorial delta cube fa plus to n term अब हमें f of 1.6 के लिए चाहिए तो हमने क्या किया पहले f of a a यानि first term का जो value आई first term यह हमारा उसकी value 3.499 तो हमने इसमें 3.49 पूट कर दिया यू अब फिर यू यानि common difference हमारा 1.5 है f delta of fa हमने table से निकाल दिया जो कि हमारा पास 1.33 है तो हमने इधर 1.33 रख दिया अब u into u minus 1 यू हमारा पास given था अब उसमें से minus 1 upon 2 का factorial. 2 factorial मतलब 2 into 1 और delta square fa अब हमें table से मिलेगा यह लिखा हुआ है अब 3 राम equation में अब u into u minus 1 u minus 2 u into u minus 1 हमें यही से दिख रहा है same u minus 2 हमें इसमें नया है यू कि में से यह नि 1.5 में से minus 2 कर देंगे तो minus of 0.5 upon 6 into 2 delta 3 fa अब delta 3 fa हमें equation यह table में से मिल रही है तो delta 3 fa इसमें लिया है बस इसी तरीके से हम में अब answer निकालना है value solve कर ली जो कि मैंने पहले से निकाल के रखी थी तो यह थी हमारे Newton forward interpolation method और आप इसमें पहले भी देख सकते हैं पहले वीडियो हमारे link दीए description में थैंक you and subscribe my channel